C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा चार की पाठ्य पुस्तक हमारे Aas Paas का पाठ 26 Fauzi Wahida, पृष्ठ 204 क्या तुमने Fauzi Wahida की फ़ोटो देखी है? ये हैं लेफ्टिनेंट कमांडर वहीदा प्रिज्म। ये भारतीय नौसेना में डॉक्टर हैं और नौसेना के समुद्री जहाज़ पर काम करने वाली गिनी चुनी महिलाओं में से एक हैं। ये पहली महिला हैं जिन्होंने एक पूरी परेड की कमान संभाली। किसी भी सेना में यह बहुत बड़ी बात मानी जाती है। तुम्हारी इस किताब के लिए हमने उनसे एक ख़ास बातचीत की। आओ उसे सुनते हैं। हमारा प्रश्न था, वहीदा, आप अपने बचपन और स्कूल के बारे में बताइए। वहीदा जी बोली, मैं थन्ना मंडी नाम के बहुत छोटे से गाँव से हूँ। यह जम्मू कश्मीर के राजौरी ज़िले में है। मैंने सरकारी स्कूल से पढ़ाई की है। मेरे गाँव की कई लड़कियाँ इसी स्कूल में पढ़ने आती थीं, पर वे इसके बाद आगे के बारे में कुछ नहीं सोचती थीं। पृष्ठ 205 लेकिन मैं तो कुछ बनना चाहती थी, हमेशा आगे बढ़ना चाहती थी। मुझे आगे पढ़ने की इच्छा थी और मैं दसवीं की पढ़ाई पूरी करना चाहती थी। उस समय यह हमारे इलाके के लिए नई बात थी। इसके कारण मेरे मम्मी पापा को बहुत मुश्किलें आईं, यहाँ तक कि हमें गाँव भी छोड़ना पड़ा। तब हम नानी के घर राजौरी में रहे। मैंने बारहवीं वहीं से की। हमारा प्रश्न था, तो आप पहले से ही कुछ अलग सोचती थी? वहीदा जी बोली, जब मैं छोटी थी तभी से कुछ अलग करना चाहती थी। मुझे मोटरसाइकिल चलाने का बहुत शौक था। हम तीन बहनें हैं। पापा भी यही चाहते थे कि हम बहनों में से एक डॉक्टर बने, एक वकील बने या पुलिस में जाए और एक बच्चों को पढ़ाए। मैं भारतीय नौसेना में डॉक्टर बन गई हूँ और मेरी बहन जम्मू पुलिस में है। आप डॉक्टर कैसे बनी? वहीदा जी बोली, इसके लिए मैंने बहुत मेहनत की। मेरे दोस्तों और घर वालों ने भी मेरी बहुत मदद की। मैंने जम्मू मेडिकल कॉलेज में दाखिला पाया। वहाँ मैंने पाँच साल पढ़ाई की और एमबीबीएस की परीक्षा पास की। हमने पूछा, आप सेना में कैसे आई? आपके घर वालों ने रोका नहीं?
वहीदा जी बोली, अरे नहीं, उन्हें तो लगता था कि यही नौकरी मेरे लिए सबसे अच्छी है। जब मैं बहुत छोटी थी, तब अपने गाँव में फौजियों को देखती थी। मेरा मन करता था कि मैं भी उन्हीं की तरह बनूं। यह मेरे लिए एक बहुत बड़ा सपना था। स्कूल के समय में मैं कैंपों में भी जाती थी, पहाड़ पर चढ़ती थी और गर्ल गाइड भी थी। डॉक्टर बनने के बाद सेना में भर्ती होने के लिए मेरा एक interview हुआ। पृष्ठ 206 उसमें मुझे चुन लिया गया। मेरी छः महीने की ट्रेनिंग भी हुई थी। हमारा अगला प्रश्न था अच्छा तो आप नौसेना में क्यों आई? नौसेना में तो समुद्री जहाज़ पर रहना पड़ता है ना? वहीदा जी बोली, मुझे घूमने का बहुत शौक है। अब मेरा दूर दूर जाने का मन करता है। मैं पहाड़ वाली जगह पर पैदा हुई हूँ। अब मैं समुद्र में काम कर रही हूँ। बहुत अच्छा लगता है। बहुत कम महिला अधिकारियों ने जहाज़ पर काम किया है। मैं उनमें से एक हूँ। पहले नौसेना में महिलाएँ जहाज़ पर नहीं जाती थीं। जब मौका दिया गया तो मैंने खुद ही आगे बढ़कर अपना नाम दिया। मैं तो पनडुब्बी में भी जाना चाहती हूँ। मैं हर ऐसा काम करना चाहती हूँ जो लोग सोचते हैं कि महिलाएँ नहीं कर सकती। अभी तो महिलाओं को पनडुब्बी में जाने नहीं दिया जाता। जब भी मौका मिलेगा, मैं ज़रूर जाऊँगी। हमारा अगला प्रश्न था तो आपकी डॉक्टरी की पढ़ाई का क्या हुआ? वहीदा जी का उत्तर था, मैं भारतीय नौसेना में डॉक्टर हूँ। नौसेना में काम करने वाले डॉक्टर मरीजों को सिर्फ़ दवाई ही नहीं देते, वे तो दरअसल मेडिकल अधिकारी होते हैं। जहाज़ तीन चार महीने के लिए समुद्र में जाता है। तब मेरी ज़िम्मेदारी होती है कि सबकी तबीयत ठीक रहे। मैं जहाज़ पर मौजूद सभी अधिकारियों और नाविकों का चेकअप करती हूँ। पृष्ठ 207। इसके अलावा यह भी देखना होता है कि जहाज़ पर सफ़ाई रहे, कहीं गंदगी ना फैले और चूहे ना आएँ। गंदगी और चूहों से बीमारियाँ फैल सकती हैं। इसके अलावा मैं सबको इसकी तैयारी करवाती हूँ कि वे मेडिकल इमरजेंसी में क्या करेंगे। अगर कोई ऐसी दुर्घटना हो जाए जैसे आग लगना, तब जहाज़ पर ऐसी बातों के लिए तैयार रहना होता है।
हमारा प्रश्न था, क्या जहाज़ पर अस्पताल होता है? वहीदा जी बोली, नौसेना के हर जहाज़ पर फ़र्स्ट एड दी जाती है। जहाज़ पर एक डॉक्टर और दो तीन सहायक होते हैं। ज़रूरी दवाइयाँ और कुछ मशीनें भी होती हैं। ये सब एक छोटे से कमरे में रखी रहती हैं। हमारा प्रश्न था, आपने जब परेड की टुकड़ी का नेतृत्व किया, तब आप ऐसा करने वाली पहली महिला बनी। इसके लिए आपने बहुत मेहनत की होगी। वहीदा जी बोली, <laughs> तीन साल तक मेरी परेड देखने के बाद मेरे अधिकारियों ने मुझे यह मौका दिया। मुझे लगा कि मेरे अधिकारियों ने मुझे चुना, मुझमें विश्वास दिखाया। इसीलिए मैंने बहुत लगन से परेड का अभ्यास किया था। प्रश्न, परेड के बारे में कुछ बताइए। वहीदा जी बोली, जब परेड होती है तो पीछे चार टुकड़ियाँ चलती हैं। पूरी परेड में छत्तीस निर्देश देने होते हैं। निर्देश इतनी ज़ोर से देने होते हैं कि सबसे पीछे वाली टुकड़ी के लोग भी सुन पाएँ। देखने वाले तक भी आवाज़ सुने, जो मैदान के दूसरी तरफ़ बैठते हैं। पृष्ठ 208 हमने प्रश्न किया, चार टुकड़ियों के आगे चलते हुए आप घबराई नहीं? वहीदा जी बोली, घबराहट तो नहीं थी, पर ये है कि छत्तीस बार चिल्लाकर निर्देश देने होते हैं। एक भी भूल जाओ तो पूरी परेड गड़बड़ा जाती है। मैंने पूरा एक महीना सुबह शाम अभ्यास किया था। परेड तो मैं स्कूल में भी करती ही थी। हमारा आखिरी प्रश्न था, आपके नाम में जो यह शब्द है प्रिज्म, इसका क्या मतलब है? वहीदा जी बोली, यह मेरे पापा ने मुझे दिया था। प्रिज्म ऐसा कांच होता है जो सात रंग दिखाता है। वे चाहते थे कि मैं भी इसी तरह अपनी पहचान बनाऊँ। इसीलिए उन्होंने बचपन से ही मुझे यह नाम दिया। बच्चों, क्या तुम किसी को जानते हो जो सेना में हैं? वे कौन सी सेना में हैं? नौसेना, थल सेना या वायुसेना? वे क्या काम करते हैं? क्या तुम सेना में जाना चाहते हो? कौन सी सेना में जाना चाहते हो? थल सेना, वायुसेना या नौसेना? पृष्ठ 209 सेना की तरह कौन कौन सी नौकरियों में लोग वर्दी पहनते हैं? वहीदा नौसेना में डॉक्टर का काम करती हैं। नौसेना के तुम कोई और पाँच काम बताओ।
क्या तुमने कोई परेड देखी है? अपने स्कूल में परेड करो और छत्तीस बार निर्देश देकर देखो। जैसे, परेड दाएँ देखेगी, दाएँ देख। परेड हिलो मत। खुली लाइन चल। निकट लाइन चल। <laughs> क्या तुम इसमें परेड के कुछ और निर्देश जोड़ सकते हो? एक डॉक्टर से बातचीत करो। उनके काम के बारे में पता लगाओ। क्या तुम ऐसी किसी महिला को जानते हो जिन्होंने अनोखा काम किया है? उनके साथ ऐसी ही बातचीत करो जैसी हमने वहीदा के साथ की है। सोचो, क्या प्रश्न पूछोगे? उनसे पता करो कि उन्होंने इस काम को क्यों चुना और उन्हें कैसी कैसी मुश्किलें आईं। Fauzi Wahida. अभी आप सुन रहे थे कक्षा चार की पाठ्य पुस्तक हमारे Aas Paas का छब्बीसवां पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.